अब देखो, Today is the Journal Entry, Class No. 3 हम लोग स्टार्ट करें है जर्नल का, मैंने आप लोगों को जो First Class के अंदर पढ़ाया था, Basic Journal Entry का सिस्टम समझाया था, तो हमने कुछ Journal Entry कोशन किये था, अब आज हम लोग जो डिसकस करेंगे ना, वो कुछ Special Cases Discuss करेंगे जर्नल में, तो लेखो अब लोग, क्टिक लगाओ, Special Cases in Journal क्टिक लगाओ, Special Cases in Journal Special Cases in Journal अब इसमें है ना, हम लोग वन बाई वन दिफेरेंट तैप लिए दिसकस करेंगे जर्नल के अंदर One-by-one हम लोग अलग-अलग तरह के Patert इसकस करेंगे जर्नल किया अलग-अलग तरीके से हो सकता है ठीक है ना? अब उसमें पहला पॉइन लिखो अब लोग रेड डिस्काउंट वर्सिस क्ष डिस्काउंट एर डिस्काउंट वर्सिस क्ष डिस्काउंट trade discount versus cash discount अब देखो क्या होता है जैसे हम लोग बात करते है trade discount की सब लोग ध्यान समझा trade discount होता क्या है यहाँ पर यह नाम बता रहा है यहाँ एक word लिखा trade now what do you mean word trade trade word का मतलब क्या होता है buying and selling of goods trade का मतलब क्या होता है good एक चीज मेरे को बताओ आप लोगों ने बहुत सी बार देखा होगा दिवाली के आज पास यहाँ अनलाइन अमेजन पर देखते हैं सेल आती है अना अभी रिपब्लिक डे की सेल आती है इंडिपेंडेंस डे पर सेल आईगी मतलब कोई भी ओकेशन आता है तो काफी लोग सेल लगाते है और सेल के तो प्रड़क को सेल आउट करने ही कोशिश करते हैं ऐसे होता है अब इसमें जाद है आप सिर्फ यह देखो इमेज दिख रही है आपको यहां दिख रहा है यह चीज़ इनने एक प्राइस कट कर रखी है और कट करके इसे तो एक सिंपल डिस्प्लेश ले आगे प्राइस ने लिखी अब आगे जैसे यह लिखा है ना 12-4-99 कट किया और डेश-डेश-99 मतलब यहां 5 डिजिट है अब होने वाला है 4 डिजिट का यहां 5 डिजिट है यह अब होने वाला है 4 डिजिट का अब यह जो डिस्काउंट होता है ना यह कहलाता है ट्रेट डिस्काउंट यह क्यों दिया बताओ trade discount क्या करने के लिए शेल बढ़ाने के लिए यह क्यों दिया शेल को बढ़ाने के लिए अपने ऐसा देखा है ना बहुत सी बार अब जैसे अजीम करो यह ऐसे advertisement चल रहा है great billion days starting big indian festival यह ऐसे देखते हैं तुम लोग अब आप मेरे को एक बात बताओ जैसे यह वाला है यह और image में आपको बताता हूँ जिसमें तुमको बिल्कु अच्छे समझ में आ जाएगा अब इस image में देखो जैसे एक mobile की price लिखिया है actual price इतना है इसो cut करके deal price इतना कर दिया अब बताओ 17,000 के फोन को 12,000 तो आप जब यह अगर यह फोन आप अमेजन से purchase कर लो तो आप बिल मांगोगे और बिल कितने रुपए का आएगा आपको 17,000 का आएगा कि 12,000 का आएगा कितने का आएगा बिल 17 का यह 12 का 17 का 12 का आएगा ना 17 ना कैसे आ सकता है आज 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 मालो कमनी को जीए सकता है टेक्स इस प्रेस पर लागा है इंद इस पर बेचेगी यह जो आपका sale value टेक्स पर लाएगा ना अब आप मिर को बताओ 17,000 की चीज को आप 12,000 पर बेच रहे हो 17,000 की चीज को आप बेच कितने पर हो अब यह जो discount दिया पांच आप यह कौन सा discount है इसको क्या बोलते हैं बच्चो और इस discount को sale को बढ़ाने के लिए दिया जाता है इस discount को sale को बढ़ाने के लिए दिया जाता है ऐसा discount which is given to increase the sale इस ओने पर यह जो price दिख रहे हैं आपको 16,999 इसको बोलते हैं list price इसको को बोलते हैं list price या MRP list price या MRP और यह जो difference है इस difference को 5000 का जो difference दिख रहा है इस discount को बोलते है trade discount इस discount को क्या बोलते हैं मेरी बात फिर सुनेंगे वो price जिसको cut कर रहा है उसको कहते है list price क्या बोलते हैं या MRP और यह जो difference है इस difference को बोलते हैं कौन से discount trade अच्छा आप मैं बताओ आप अपनने अभी source document एक chapter पढ़ा था last chapter पढ़ा था जाने source document वहाँ मैंने आपको एक चीज़ बताई थी वहाँ मैंने आपको यह समझाया था कि source document के इसाब से books में recording की जाती है हम जब भी books में recording करते हैं तो recording में based क्या होता है अपना source document अब आप मेरे को एक बात बताओ कि वो बिल वो जिसकी actual price इतनी थी जो भी कितने पर आए आप में को एक बात बताओ जब बिल आए जब entry करेंगे तो entry bill से करेंगे और बिल कितने रुपर का आएगा 16999 का कि 11999 का इसका मतलब यह हुआ कि sir यह discount है इसको books में recording नहीं करते हैं हम लोग इसको books में recording नहीं करना है तो ऐसा discount which is given to promote the sale ऐसा discount which is given to promote the sale उसको हम लोग बोलते trade discount उसको हम लोग क्या बोलते हैं trade discount आप समझे बात को the discount which is given to increase the sale of the product is known as trade discount any doubt और उस discount को कभी भी books में record नहीं करते हैं अब लिखाओ trade discount लिखना that discount लिखो that discount which is given अब लिखाओ increase or profit sale is known as trade discount इस नोट रिकॉर्डड़ड़ इसको बुक्समें रिकॉर्ड नहीं करते हैं इसका सोल परपर्स क्या है क्या बढ़ाना? सेल बढ़ाना इसमें लिख दो फॉर एक्जामपल मान लो अशू प्रोड़क्त है इसकी मान लो MRP इसकी 500 ऐसे स्लैश करके लिखना, ओफ़र्ड प्राइस 300 MRP 500 थी ऐसे स्लैश करके लिखो और प्राइस 300 यह 200 का जो दिस्काउंट है यह 200 का जो दिस्काउंट है नहीं करना है तो ट्रेश के लिखने के लिखना discount का मतलब क्या हुआ? ऐसा discount जो sale को बढ़ाने के लिए दिया गया और this discount is not recorded in the books. अब ये जो price है ना इसको बोलते है list price और MRP अधा maximum रपी अधा रिट्सकाउंट अमेशा list price पर निकलता है ध्यान रखना है अच्छा अब अना यहां तक कोई दिक्कत बोलो इनी confusion अब एक एक ग्जामपल सब लोग ध्यान से सुनना अब यहां अधान कॉपी नहीं करेंगे अब है इदर समधना मैंने एक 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 ग्जामपल लिखा आपके सामने पर्चेस गुड्स प्रॉम शाम लिस्ट प्राइस नेन थाउजन ट्रेट डिस्काउंट ट्वंटी परसेंट ऐसे क्यूशन मिलेगा आपको हमने एक प्रॉम शाम प्रॉम जिसकी लिस्ट प्राइस कितनी है कि दसवर और ट्रेट ड्सकाउंट कितना इस परसेंट कर्चेस अब दसवर कि लिस्ट प्राइस प्राइस न वेज़ाए कि गूट बेदेठिक कुझा गया- परिशल那么 Age इसे परसेंट टिसकाउंट है ऑलेड़ biggest वितन 2050 करना है एक तरह से आठ जार के गुड्स का अगर लिस्ट प्राइज दस जार डिस्काउंट पीस परसेंट है तो यह वाला रिकॉर्डिंग कितने से किया जाएगा आठ जार अब किस्से पर चेस कि हमने अब बिल कितने का बने का आपका आठ जार अचा अब बिल अगर आठ जार का है आलो बिल आया आठ जार का आप एंट्री कैसे करोगे नॉर्मल अपने गुड्स पर्चेस किया तो पर्चेस अकाउंट डियार तो शाम अचा पर्चेस कौन सी का टेगरी और शाम तो पर्चेस कितने से डेबिट करों और शाम कितने से क्र इस discount को books में record नहीं करना है मैं आपको यह समझा रहा हूँ मैंने entry उस 2000 कट करके मतलब यह वाला case क्या हुआ कि 10,000 था ऐसे slash हुआ और फिर कितने पर आया product अब यह जो बच्चो 2000 का discount था यह का लाएगा trade discount और यह जो 10,000 है जिसको हम लोग क्या बोलेंगे list price आई बाद समझ में तो ऐसा discount ऐसा discount जिसको books में record नहीं करते हैं उसको क्या बोलते हैं trade discount उसको क्या बोलते हैं trade discount बोलो यहां तक कोई दिक्कत इनी doubt वापस समझाओ समझाया पतीक देखो 10,000 के list price थी कितना trade discount था 20% 10,000 का 20% निकालो कितना आता है 2,000 तो मतलब बताओ product की recording कितने पे करेंगे हम लोग 8,000 तो यह जो purchase के entry करेंगे यह कितने पे करेंगे 8,000 और creator कितने था बनाया 8,000 यह 2,000 के discount को books में कभी record नहीं करते यह जो 2,000 रुपे का discount है इसको books में कभी भी record नहीं करते यह होता है trade discount आई बात समझ में 10,000 को थोड़ी ना करना है 8,000 को यह तो करेंगे अभी तो पूरी कहानी यही बताए 10,000 की चीज है discount 20% तो बिल 8,000 का है 10,000 कैसे करेंगे वो ही तो आठ वल यह 10 अलग ना 8 अलग थोड़ी नहीं यह 10 के अंदर ही तो 8 है यह 8 किसका पाट है 10 का ही तो पाट है अरे आप में को एक बात बताओ अमनी ने ऐसा बोला 17,000 कट कर दिया और बोला 12,000 देने आप बोलो सर मैं 12 भी दूँगा ने 17 भी दूँगा फिस 17,000 की चीज़े तो बारा में भिकरी है यह तो आप मोबाइल करी दोगे लो बारा भी लो discount price 17 और ले लो तो इसा होगा क्या बारा ही तो दोगे तो यह बारा सत्रा कहीं तो पार्ट है तो यह जो पांच आर का discount यह trade discount कहला था समझाया है mentally, physically पूरा इधर द्यान दो अब आप mentally तो घर पे सोचो घर पे आज हमारे यह जाना है, यह आँ जाना है, वहाँ जाना है मौसम बढ़े है, वहाँ गूमने जाना है, यह करना है तरब आपके यह खाएंगे, पिएंगे और physically सी वहाँ बैठे हो तो पता ही चले है क्या पढ़ रहे हो फिर समझाया है अब यह ध्यान रखना trade के बाद अगला जो concept आता है उस concept को हूँ लोग बोलते है cash discount उस concept को हूँ लोग क्या बोलते है cash discount का मतलब होता है बच्चो ऐसा discount अब नाम बता रहे cash cash discount बता। क्यों दिया होगा बताव कियूं दियुकाएंगेक अक्य होस तो कि एर्च एकश्ट मेरेंद इसकाउंट दिया है कि मैंने कोई बचाई है, गोलताँ था पुरी विछ एक सबस्ट देख दूद दिसकाउंट है कि स्कूल्स में होता है आप पूरा एक साल जाने गरों 5% डिसकांट मिल दाता है आपको ऐसा डिसकांट विच इस गिवन तो इनक्रीज कैश कलेक्शन ऐसा डिसकांट जो दिया क्यों ताकि कैश का कलेक्शन फटा फट हो जाये मतलब कैश कलेक्शन को बढ़ाने के लिए जो discount दिया, उसको हम लोग क्या बोलते हैं? Cash discount That discount which is given to increase the collection of cash वो कहलाता है, अब ये दो तरह का वापस ये कितने types का होता है? एक तो होता है discount allowed और एक होता है discount As a discount which is given to increase the collection of cash Cash फटा फटा आजा है टेटर से वो कहलाता है कौँसर दिसकाउंट और ये दो तरह का Discount allowed और discount अच्छा बताओ, अलाओ किसको गरोगे? टेटर को की क्रेड़िटर को Discount दोगे किसको और मिले किस से अब मैंने आपको discount दिया तो आप में ले डिटर हो और आपके ले मैं करिटर हूँ तो आप बोलोगे discount receive मैं बोलोगे discount allowed So the discount which is given to increase the collection of cash is known as cash discount अब आप समझो बिल आया मेरे पस बिल आया आठेजार रुपे का बिल कितमे आया? आठेजार का मैं सामने आले को बोला कि यार मैं सावान उधार पे ले जा रहा हूँ अब मैंने बिल आया मैंने एंट्री कर दी मान लो इस तरह परचेज तू शाम अच्छा मेरे को बताओ अगर मैं ऐसे एंट्री करता इसका मतलब परचेज किसमे क्या मने है? और उसका मतलब परचेज किसमे क्या मने है? इसका मतलब हुआ कि परचेज किसमे क्या मने है? और इसका मतलब हुआ परचेज किसमे क्या मने है? तो आज समयना है, सर अगर ये वाला केस है, अगर वो वाला केस है, अब शामन उधार पे लेके जा रहे हैं, तो शामने का एक काम करो, अभी हतवाद पेमिंट कर दो, शामने क्या का, अभी हतवाद पेमिंट कर दो, और हतवाद पेमिंट करोगे, तो मैं आपको 5% का और दे दूँगा है जिए प्रिमेंट क्लियर कर दो और पांच परसेंट डिसकॉंट इसा अब उस्टिकाइश इसकॉंट मिलते हैं बुल्क में सावन उठाओ कि अपुस्ट इसन इतना सत्रह दर की बारेदर में कैसे बेच रहे बता है यह तो लॉस्ट काके तो नहीं बेचे मैंठ करता है तो अच्छा इसको है अब ह scorpion ईसने का बोला पांच परसेंट इसकाउन तब लुगा अच्छा परसेंट किस्मेंटंगे ल Catastricht किसमने को 800 था है और 907 कने लिटन की अंट 7 कितने रुपे का और डिस्कांट मिल जाएगा? 3 100 रुपे? अब बताओ 8000 के हमको पेमेंट करना था, 400 रुपे का डिस्कांट और मिल गया. तो नेट पेमेंट कितना करना रहा है मेरेको? सामदार ने बोला मेंको इमीजेट पेमेंट करो? आट दाएक चीज़ पर 5% रिसकाउंट डो तो कितना प्यमिंट करना पड़ेगा बताओ मेरे को साथ 600 अब एक अट्री क्या से लो इधर शाम को पेमिंट करना था तो शाम कितने से क्रेटर था बुक्स में तो कितने से क्रेटर था शाम ने का इमेजिट करो 5% रिसकाउंट रुठाओ तो में ने का शाम को पेमिंट किया तो लाइबिटी बड़ी के कम हुई कम हो गई पेमिंट किया तो जेव से क्या गया तो क्या करें असेट कम हुआ तो क्या करें अब डिसकाउंट मिला की दिया डिसकाउंट मिलने मिलनें अमारे फ़ायदा नुकसान है क्या करता है रिवीन्य बढ़ता है तो क्या लिखो तू इसकाउंट अ गार्टिंग इतने रुपे शाम detmos काटेगरी, यह सेकेंड एंट्री काटेगरी, यह फिर्स्ट एंट्री काटेगरी, बोलो आई बात समझ में है, यह नी डाउट, फिर समझ ले ना एंट्री को, जेखो, अब जो मैं समझ रहा था, वो डिस्काउंट जो हम लोग क्यों दे रहे थे, जो कैश कलेक्शन दे रहे हैं, उसको क्या भोलते हैं, अब कैश डिस्काउंट कितने तरह का होता है, allowed और discount allowed हमारा बताओ, कमाईये की खर्चा है तो देखो discount allowed discount allowed ध्यान रखना हमारा क्या होता है, expense होता है discount allowed हमारा क्या होता है और discount receive हमार लिए revenue होता है discount allowed हमेशा किस पे होता है और receive किस पे होता है हमेशा तो ऐसा discount जो cash collection फटा फटा उसलिए दिया रहा हो कहलाता है cash discount, तो लिखो आप लोग cash discount, the discount which is given to increase the collection of cash and is divided in two. discount allowed discount received revenue discount allowed अपना expense, discount receive अपना revenue या मेशा किस से होगा, debtor से और या मेशा किस से होगा, redditor से इसमें को दिकत come to page number 8.24 book open करो page number 8.24 पर आओ illustration no.6 से book का दिखना है दूर पीना वाच कंपनी दिली परचेश 25 पीसिस अफ ताइम स्टार रांड वाचेश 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 दिली फरे ध्यान से diminuer परचेश कम दिली परण का नाम है purchase किस ने किया, पीना वाचे कमपनी ने इस से क्या, from pioneer watch company दिली बीना वाच्क कमपनी ने purchase किया किस से pioneer watch company से, मतली बीना watch company purchase हा रहे और pioneer watch company अगे पढ़ो at list price of 2000 परपीस अब list price कितनी है बताओ list price मतलब list price का मतलब क्या हुआ less 10% trade discount 10% क्या हो गया watch कितने की है बोलो एक watch कितने की है कितना trade discount है अब बताओ अगर 2000 रुपे 10% का trade discount है तो net कितने की बड़ी watch 2000 पर 10% का दिया ना कि list price है 10% trade discount है तो net कितने की बड़ी watch बोलो यहां तक समझ आया तो यह जो 200 रुपे का discount है इस discount को हम लोग क्या बोलेंगे क्या इसको बुक्स में record करना है क्या नहीं recording कितने रुपे से करेंगे बताओ 800 एक watch 1800 कितनी watch करी थी तो total 25 into कितने की recording करेंगे हम लोग yes or no तरी बाद फिर समझ ना 2000 रुपे watch की price है 10% trade discount है net price हुई 1800 25 watch है खरीदी तो यह rate होगी बोलो यहां तक कोई दिक्कत किसी को वापस समझाओं आगे पढ़ते and cash discount of 2% अब 2% का CD मिलेगा लेकिन कब मिलेगा on payment within 15 days from the date of अगर हो कितने दिन में पैसा दे दे अगर आज खरीदा अगर 15 दिन में पैसा दे देगा तो 2% का cash discount और दे देंगे बोलो यहां तक समझ में आया आगे पढ़ते हैं बीना watch company अगर मैं ऐसा बुलता हूँ अब एक company कौन सी है बीना watch company और दूतरी company कौन सी है पाइनीर watch सबसे पहले आप एक चीज़ समझ न अगर मैं ऐसा बुलता हूँ कॉपी कोई नहीं करेगा ध्यान इदर देंगे एक बार न list price कितनी थी watch की 2000 rate discount कितना था net price कितनी है watch की 800 तो total value कितने की हुई ये कितने की आती है बोलो ये multiply करना आता है न इसमें तो कोई doubt नहीं है अब सामने वाले ने ऐसा बोला कि अगर payment 15 दिन में कर दिया तो 2% का cash discount और मेलेगा अब अब तो cash discount कितने पर मिलेगा पैंताले जार पर की इस पर मिलेगा पैंताले जार पर आपको दोनों की बुक्स में इंट्री करनी है अब आप कैसे करेंगे ध्यान दो सबसे पहले मैं सिंपल ऐसा फॉर्मेट बना लेता हूं एक तो मैंने बात की बीना वाच कंपनी और एक मैंने बात की पाइनीर वाच कंपनी कि भीन अवाच कंपनी ने सामान खरीदा क्या कराओ सामान खरीदा कि अपचेश में 25 पीस खरीदे तो पर्चेस अकाउंट डेट वाच कंपनी है तो घड़ी उसके लिए एगूंस होगी तो बताओ, बीना वाच कमनी अपनी बुक्स में पाइनीर को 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 पा गोड्स परचेस्ट गोलो यह सॉर नो अच्छा परचेस्ट नमबर वन एक्सपेंस पाइनिर वाच नमबर वन इवलिटी गोलो इसमें उट कि जब परचेस के अथब एंटरी करी यह वाला वापस सम्झाओ गोलो भावय सुना नहीं है अब क्या होगा बता हूँ पाइनिर वाच कमनी ने किसको सामान बेचा तो पाइनिर वाच कमनी उसको क्या बनाएगी डेटर क्या बनाएगी डेटर बनाएगी अच्छा डेटर सर रीकॉल में बिलॉंग्स तु लाइबिलिटी के टेगरी Assets करते हैं और Assets हमेशा क्रेडिट करते हैं कि Debit तो Pioneer Watch Company क्या करेगी बेना Watch Company को Debit की Debtर बनाया तो ये करती है बेना Watch Company You First Entry Assets First Entry Treveny हो इंग पुलो एनी डाउट इन देसे वापस समझाऊ हूं हमने किया था पच्छेस घडियां खरी थी एक घड़ी की लिस्ट प्राइस दो जार थी ट्रेट डिसकाउंट दस परसेंट हुआ तो नेट प्राइस फड़ी अठारा सो रुपए पच्छेस घड़ी आती पच्छे प्राइस अकाउंट डबिट तो पाइनीर वाच की दोनों घड़ी हों के इसले घड़ी उनके लिए गुड्स हो गई पर्चेस तो पाइनीर वाच इसने सेल करी बीना वाच तो सेल तो यहां तक कोई डवट? अनी कन्फूशन? अब पेमेंट सामने आप बताओ पेमेंट के लिए इस कम्नी ने इसको ऐसा बोला पाइनीर वाच कम्नी ने इसको ऐसा बोला कि अगर आपने पेमेंट हमको 10-15 दिन में कर दिया तो 2% डिसकाउंट और CD देंगे हमको अब बताओ कैश डिसकाउंट कितना मिलेगा? याते हैं निकलना? यह कैंसल हो गया साड़े चार सुन टू दो तो अब बेर को एक बात बताओ अमाउंट कितना पे करेंगे? तो अमाउंट पेड बाए पीना वाच कम्पनी आती ही बात समझ में? अब मेर को ऐक बात बताओ जब यह पैमेंट करेगी बीना वॉच तो क्या करेगी? लाइबिलिटी खतम करेगी? और लाइबिलिटी खतम करने के लिगा करना पड़ेगा पायनीर वाच को डेबिट करना पड़ेगा? तो यह करते हैं on payment pioneer watch अच्छा बताओ pioneer watch second entry की first entry close होगी books में second entry category liability two कितना payment करते हैं अध्य में आव सोर में आमको तो two discount यह second asset यह first revenue being amounted yes or no अच्छा अब यह जो 900 रुपे concert discount है cash की trade concert below cash discount this is known as अच्छा अब pioneer watch इसको amount receive होगा अब receive होगा तो पैसा आया किस से पैसा आया तो अब यह बीना watch को क्या करेगी credit की debit कितना पैसा आया चमाल लिजार तो यह क्या बोलेगी कितना discount allow किया और two अच्छा बताओ cash कौनसी फैमिली का मेंबर फस्स एंट्री सेकेंड एंट्री cash के एंट्री नमबर वन फैमिली तो वन ए discount allowed discount दिया discount दिया पहले बताओ discount किसने दिया pioneer watch ने तो उसके लिए खर्चा ही कमा ही है और खर्चा है और debit किया expense को debit किया expense को जब बढ़ता है तब debit होता है न so this is expense first discount allowed तो create expense debit करे तो first होगा asset debit तो first होगा asset category credit second होगा expense category credit second होगा revenue category credit first होगा revenue category debit second होगा अब discount receive मिला तो revenue है credit है तो first allowed तो create क्या नमने है अब बीना बॉच क्या थिया हमरी डेटर थी डेटर क्या होगा तो बता हुआ फैमिली कौन सी asset तो asset family और क्रेट हो रहा है second तो this is your ये clothing entry होगी तो बीग अमाउंट रेसीवड तो आई बाद समझ में पच्चेस घड़िया खरीदी 2000 लिस्ट प्राइस थी 200 ट्रेट डिसकाउंट तर इतने की total प्राइस है उसने परचेस किया उसने एंट्री की इसने सेल किया पेमेंट आया तो लाइबरिटी खतम करी डिसकाउंट मिला डिसकाउंट दिया और यह अपना cash अज दिसकाउंट करो कोपी करो फटाफट और कोपी करें एक बार काम करना कॉपी दो मिट बात करना है और फिर मैं क्लास फिर तूम करना कॉपी होमवर्क में एक तो है ना आप पेज नंबर 8.25 पे पेज नंबर 8.25 पे आपको ट्रेट डिसकाउंट और cash डिसकाउंट को डिफरेंस गिवन है रिबेट छोड़ देना अभी आप सिर्ट डिसकाउंट cash डिसकाउंट डिफरेंस कॉपी में लिखके लाओगे नहीं करना है ना रेट डिसकाउंट cash डिसकाउंट डिफरेंस कॉपी में लिखके लाओगे फिर mcq में अब आप पेज नंबर है फिर 8.43 8.43 इस पर क्योशन नंबर 4 करोगे होट्स में से एक क्योशन नंबर 5 करोगे एक पेज नंबर 8.47 वेरी शॉर्ट आंसर टाइम वेरी शॉर्ट में 1st, 2nd, 3rd 1st, 2nd, 3rd, 4th, 5th, 6th, 7th, 8th, 9th और 10th 11, 12 ये पूरे कॉपी में करके लाओगे क्योशन लिखना है सिर्फ आंसर लिखके लाना है कॉपी में आपको है ना और एक पेज नंबर पेज नंबर 8.19 पर इलस्टेशन नंबर 4 इलस्टेशन नंबर 4 और इलस्टेशन नंबर 5 ये होमवक करके आँगे ये होमवक सब लोग करके आएंगे आज ठीक है ना और होमवक कॉपी में करेंगे आप लोग एक कल इसका टीपी भी दूँगा मैं ठीक है ना चलो ये कॉपी कर लो फॉट आफट पर से लो ये होगा पर लोग करके आफटासा नंबके आएंगे टामिवाने अधम हो फॉट चलो लो ये हो रहा गाईन्यों, आप लोग